फ्रेंड्स अब हम करने जा रहे हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए क्या है, if the circumference of two circle are in the ratio of two ratio three then what is the area, ratio of area. ठीक है, यानी सर्कमफ्रेंस जो है वो टू रेशियो थ्री है। जैसे मान लो कोई दो सर्कल हैं, ये फर्स्ट है जिसकी रेडियस आर वन है और ये सेकंड है जिसकी रेडियस are to है। तो ratio of circumference is equal to अपने को दे रखा है, is equal to क्या दे रखा है, टू रेशियो थ्री। ठीक है बेटा, तो रेशियो का फॉर्मूला होता है टू पाई आर वन पहले वाला और दूसरे वाला two pi R two is equal to दे रखा है two by three. Two pi से टू पाई कैंसिल, तो it mean R one upon R two क्या आ गया, R one upon R two is equal to आ गया टू बाई थ्री। ठीक है, अब अपने से पूछा है एरिया का रेशियो क्या आएगा। ठीक है, दोनों के सर्कल के एरिया का रेशियो क्या आएगा, तो रेशियो ऑफ एरिया फॉर्मूला होता है pi R one square upon pi R two square. ठीक है, पाई से pi cancel, R one by R two यानी टू बाई थ्री है तो टू बाई थ्री की स्क्वायर हो जाएगी। ठीक है बेटा, तो ये आ जाएगा फोर बाई नाइन। तो it mean अपना जो आंसर आएगा, रेशियो जो एरिया का आएगा वो क्या आएगा, फोर रेशियो नाइन। तो बिल्कुल इजी सा क्वेश्चन था ये। पहले अपने को सरकमफ्रेंस का एरिया, अ, रेशियो दिया हुआ था, तो अपने को एरिया का निकालना था रेशियो। ओके, तो बिल्कुल इजी सा क्वेश्चन था ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन अपने से पूछा है अगर किसी सर्कल का डायमीटर अपने बढ़ा दें, ठीक है, फोर्टी परसेंट, तो उसका एरिया कितना बढ़ जाएगा। तो इस, इस टाइप के क्वेश्चन के लिए अपने को लेट करना पड़ेगा। डायमीटर लेट कर लिया अपनों ने, लेट डायमीटर अपनों ने लेट कर लिया हंड्रेड। ठीक है, तो एरिया क्या आएगा, रेडियस क्या आएगी, सबसे पहले रेडियस निकालते हैं। रेडियस आ जाएगी इसकी क्या आ जाएगी, हंड्रेड बाई टू। ठीक है, आधी होती है यानी फिफ्टी मीटर लेट कर लो। ठीक है बेटा, तो इसका एरिया अगर अपने निकालें Area of circle is equal to formula होता है पाई आर स्क्वायर, ठीक है। तो पाई की वैल्यू रहने देना, बिकॉज अपने को इंक्रीज ही पूछा है तो अपने रेशियो में निकालेंगे। तो पाई आर की वैल्यू फिफ्टी है तो फिफ्टी का स्क्वायर, और फिफ्टी का स्क्वायर होता है बेटा twenty five hundred pi metre square, ठीक है बेटा। अब अपने को पूछा है, उसने कहा है अगर इसका डायमीटर फोर्टी परसेंट बढ़ा दे तो न्यू डायमीटर क्या आएगा बताओ बेटा। न्यू डायमीटर आ जाएगा हंड्रेड तो पहले से था, फोर्टी बढ़ा देंगे फोर्टी परसेंट तो वन फोर्टी हो जाएगा, है ना। इसलिए इसकी जो रेडियस आएगी न्यू वो क्या आएगी बेटा, इसकी जो रेडियस आएगी वो आएगी सेवेंटी मीटर। और न्यू एरिया क्या आएगा, न्यू एरिया आएगा बेटा पाई आर स्क्वायर यानी पाई सेवेंटी का स्क्वायर, और सेवेंटी का स्क्वायर होता है फोर्टी नाइन हंड्रेड पाई। अब कितना इंक्रीज हुआ है उसका निकालने के लिए फॉर्मूला होता है इंक्रीज is equal to होता है increase percentage is equal to आएगा new area minus old area upon old area जो पहले था इंटू में हंड्रेड, ठीक है। तो फोर्टी नाइन हंड्रेड पाई ये था, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड पाई पहले था, नीचे भी आएगा twenty five hundred pi into में आ जाएगा हंड्रेड, ठीक है। तो ये आ जाएगा बेटा, ऊपर आ जाएगा ट्वेंटी फोर हंड्रेड पाई, नीचे twenty five hundred pi into में हंड्रेड। पाई से पाई कैंसिल, टू जीरो से two zero cancel, twenty five से कैंसिल, फोर पे, तो ट्वेंटी फोर इंटू फोर आ जाएगा नाइन्टी सिक्स परसेंट। ये इसका आंसर आएगा बेटा। इतना एरिया जो है वो इंक्रीज हो जाएगा अपने पास, ठीक है, नाइन्टी सिक्स परसेंट इसका आंसर आएगा। ओके ओके बेटा, आज के लिए इतना ही। Have a nice day all of you, thank you and please share to one friend. Okay, thank you.